हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे dairy milk icecream, वो भी चुटकी में। इतना इजी है ना इसे बनाना, कोई भी इसे बना सकता है और tasty इतनी है ना कि एक बार आपने अगर इसे खा लिया ना तो भाई मन ही नहीं रुकेगा। टॉप से इसका टेक्सचर इतना अच्छा है ना, आपको मैं पास से दिखाती हूँ। वाओ, super delicious ice cream बनकर रेडी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो को आप एंड तक देखेंगे ना तभी पता चलेगा हमने सॉफ्ट और delicious और dairy milk वाली आइसक्रीम कैसे बनाई है। तो गर्मी का मौसम है, मैं गर्मी के मौसम में dairy milk तो फटाफट से मेल्ट होती है because ये बहुत सॉफ्ट जो होती है। अच्छा, कमेंट करके फटाफट से बताइए कि आपकी फेवरेट chocolate कौन सी है और नेक्स्ट आइसक्रीम मैं कौन सी chocolate से बनाऊं। तो यहाँ पर हमने मिल्क ले लिया है, मिल्क को पैन में डाल देंगे, साथ ही में स्वीटनेस के लिए वन स्पून शुगर डाल देंगे। तो यहाँ पर शुगर की क्वांटिटी को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं और सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिल्क में chocolate को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सभी को अच्छे से मिक्स करके एकदम मेल्ट कर लिया है chocolate को और अच्छे से हम एक बॉईल लेंगे और ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर बॉइलिंग भी आ गई है, तो बस इसी प्रोसेस का हमें इंतज़ार था। तो बॉईल आके हम गैस को ऑफ कर देंगे और ऑफ होने के बाद भाई ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद ही हम इसे जमाएंगे। तो यहाँ पर जमाने के लिए हम क्या लेंगे, पेपर ग्लास। ग्लास के बॉटम पार्ट में हम क्या डाल देंगे, चोको चिप्स, जो सबकी फेवरेट होती है। तो यहाँ पर हमने चोको चिप्स डाल दिए हैं और मिक्सचर को हमने एकदम ठंडा कर लिया है। ठंडा करने के बाद ही हम इसे ग्लास में डालेंगे। तो हमने दोनों ग्लास को फिल कर दिया है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना इजी है इसे बनाना, जिसे कुछ बनाना नहीं आता ना वो भी इसे बना सकता है। तो मैं इसे पास से दिखाती हूँ और साथ ही में जो फॉइल पेपर होता है ना, मैंने इसके टॉप पे लगा दिया है, because क्या है ना इसमें आइस क्रिस्टल नहीं आएंगे उससे। और साथ ही में मैंने कट लगा के स्टिक लगा दिए हैं और छः से सात घंटे के लिए इसे फ्रीज़र में रख दिया है। छः से सात घंटे के बाद आप देखिएगा, wow, super delicious ice cream बनकर रेडी है। तो यहाँ पर मैं आपको पास से दिखाती हूँ और इसे ईजिली निकाल लेंगे, ईजिली ये निकल भी जाएगी। वाओ, क्या टेक्सचर है। सब जगह चोको चिप्स नहीं आई है, पर देखते हैं नेक्स्ट वाली आइसक्रीम। वाओ, इसमें super delicious लग रही है, लुकिंग भी परफेक्ट आई है। तो यहाँ पर हम टेस्ट करेंगे। भाई गर्मी का मौसम है, फटाफट से आइसक्रीम मेल्ट होने वाली है, तो हम फटाफट से टेस्ट करते हैं। वाओ, टेस्ट में super चॉकलेटी। मैंने आपसे ज़्यादा बातें की ना तो ये मेल्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम टेस्ट परफेक्ट है। तो फटाफट से ट्राई करना तो बनता है, तो फटाफट से ट्राई करें और कमेंट में मुझे ये बताएं कि आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो बाय एंड एंजॉय।